मोदी सरकार का आम बजट आ गया है और इस बार कर्मचारियों को आखिर क्या कुछ सौगातें मिली हैं और कर्मचारियों की क्या प्रतिक्रिया है, ये जानने के लिए हम पहुंचे हैं। बात करेंगे सर, जिस तरीके से इनकम टैक्स में बड़ी छूट दी गई है और और भी कई प्रावधान कर्मचारी हित में किए गए हैं, क्या कहेंगे बजट को देखकर?
केंद्र का बजट कर्मचारी हितैषी है, पेंशनरों के हित में है और सेविंग में भी छूट देके सरकार ने बड़ी राहत देने का काम किया है। ये बजट स्वागत योग्य है, कर्मचारी जगत में इसका स्वागत किया जा रहा है, क्योंकि पहली बार है कि सात लाख तक की छूट सरकार ने दी है इनकम टैक्स में। इसकी मांग हम लंबे समय से कर रहे थे कि इनकम टैक्स की छूट बढ़ाई जाए, लेकिन पिछले बारों दो बार के बजट में नहीं बढ़ाई गई। इस बार बढ़ा के सरकार ने बहुत सराहनीय काम किया है।
ये जो बजट आया है, जो प्रावधान किए हैं, महंगाई कम होने के आसार लगते हैं?
महंगाई एक अलग बिंदु हो गया, हम लोग कर्मचारी हैं तो कर्मचारी हित की बात करते हैं कि ये बजट स्वागत योग्य है। वो इसलिए स्वागत योग्य है क्योंकि लीव इनकेसमेंट हमारा पाँच लाख से ऊपर टैक्सेबल था, अब उसको पच्चीस लाख कर दिया है। तो रिटायरमेंट के बाद बहुत बड़ी राशि होती है, पाँच लाख से ज़्यादा ही मिलता है सभी को, तो उस पर टैक्स लगता है, तो पच्चीस लाख कर दिया, इसलिए स्वागत करते हैं इस बजट का।
जी बताएं।
बहुत सारे बिंदु रह गए हैं, सरकार ने अभी उन पर काम नहीं किया है। सबसे बड़ा तो महंगाई की जैसी आप बात कर रहे हैं, महंगाई से राहत देनी थी, सभी वर्ग को मिलती वो राहत, एक वो काम बड़ा नहीं हो पाया। और एजुकेशनल विषय पे भी सरकार ने काम नहीं किया। आर्थिक जो दर है उसको सुधारने का काम सरकार को करना था, वो भी अच्छे ढंग से अभी इस बार नहीं हो पाया है।
जी, जिस तरीके से पूरे विश्व में एक मंदी का दौर है, लेकिन जो भारत की अर्थव्यवस्था है वो लगातार ग्रो कर रही है। इस बार भी उम्मीद जताई गई सात प्रतिशत बढ़ोतरी होगी, तो क्या लगता है धीरे धीरे भारत एक मजबूत अर्थव्यवस्था बन रहा है दुनिया की?
निश्चित रूप से अगर कहा जाए तो वाकई उन्नति की ओर है। ये जो आपने बात कही है, ये तो देखा जाए तो अर्थव्यवस्था भी इससे बहुत सुदृढ़ होगी और उससे जो आर्थिक परेशानी है कर्मचारियों को देने में अन्य भत्ते और तमाम में दिक्कत आया करती थी, वह भी दूर होगी। बहुत अच्छा स्वागत योग्य है और ये बहुत बढ़िया अच्छा है।
तो उम्मीद की जाए कि केंद्र सरकार की तरह अभी राज्य सरकार का बजट आएगा तो उसमें भी कर्मचारियों के लिए और आम लोगों के लिए और फायदा, छूटें और आ, कई फायदेमंद प्रावधान करेगी सरकार, उम्मीद कर सकते हैं?
और राज्य सरकार का तो अभी तक तो राज्य सरकार चूंकि चुनावी वर्ष है तो चुनावी वर्ष में तो करना भी चाहिए, और चूंकि हमारे मुख्यमंत्री संवेदनशील तो हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब उन तक क्यों मिसगाइड हो रहे हैं, क्यों ब्यूरोक्रेट्स उन्हें मिसगाइड कर रहे हैं, ये हो सकता है। और इसमें हम उम्मीद रखते हैं कि कर्मचारियों के लिए विशेषकर मार्च में कुछ ना कुछ अच्छा करेंगे। जैसे पदोन्नति रुकी हुई है तो हमारी माननीय राज्य मंत्री का दर्जा प्राप्त रमेश चंद्र शर्मा जी, उनसे चर्चा हुई थी, उनने कहा मार्च तक पदोन्नति भी खुलेंगे, 2016 से बंद है।
दूसरा, एरियर के बारे में चर्चा हुई, जो हमारे एरियर 2022 से रुका हुआ है महंगाई भत्ते का, उसकी भी चर्चा हुई। लेकिन सबसे बड़ी चर्चा है गृह भाड़ा भत्ता की। केंद्र के समान ये गृह गृह भाड़ा भत्ता आज तक किसी भी सरकार ने केंद्र के समान आज तक नहीं दिया। ये बड़ा दुख का विषय है। हमें उम्मीद है कि हमारे माननीय मुख्यमंत्री महोदय ये मार्च में अगर कर देते हैं तो कर्मचारियों पर बहुत बड़ा असर पड़ेगा।
तो साफ तौर पर जो प्रावधान केंद्र सरकार ने किए हैं, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने किए हैं, उसको लेकर के कर्मचारी जगत में खुशी है और जिस तरीके से टैक्स स्लैब में छूट दी गई है उसको लेकर इस निर्णय का सभी जो कर्मचारी जगत के लोग हैं वो स्वागत कर रहे हैं और ये भी उम्मीद है कि मध्य प्रदेश सरकार का जो बजट आएगा उसमें भी कर्मचारी हितैषी कई निर्णय लिए जा सकते हैं। कैमरा पर्सन गजराज के साथ विनीत पाठक, NEWS WORLD, BHOPAL.